मित्रों, हमारे पूज्यवर पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी ने गायत्री मंत्र पे इतनी ज़्यादा रिसर्च की है और इतना हमें ज्ञान प्राप्त किया है। तो आइए आज हम देखें जरा गायत्री मंत्र में उन्होंने क्या कुछ कहा है। सबसे पहले हमें ये समझना ज़रूरी है कि गायत्री मंत्र एक सर्वश्रेष्ठ मंत्र है। जब हम इसकी जाप करते हैं, इसके भावार्थ से ये भावार्थ से ये समझा जा सकता है ये विशेष रूप से प्राण शक्ति के आकर्षण का मंत्र है। प्राण शक्ति जिसको इंग्लिश में लाइफ ब्लड कहते हैं। लाइफ ब्लड का मतलब है कि हमारे जो बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं वो समझते होंगे कि ब्लड जो हमारे शरीर में चल रहा है, जिसके कारण हम बोल रहे हैं, हम बात कर रहे हैं, हम कोई भी क्रिया जो करते हैं, that is the carrier of oxygen. वो जो कैरियर ऑफ ऑक्सीजन है, अगर हमारी बॉडी में ऑक्सीजन ना हो, ब्लड ना हो, तो उसके मतलब है कि हम डेड हैं। जब इंसान की मृत्यु होती है तो उसी वक्त हम देखते हैं, तभी हम कहते हैं कि इसके प्राण पखेरु उड़ गए। जब तक मानव के शरीर में प्राण होते हैं, प्राण शक्ति होती है, तब तक उसको हम प्राणी कहते हैं। और इस प्राण के आधार पर ही विश्व की समस्त क्रियाएं चल रही हैं। गायत्री मंत्र की उपासना द्वारा ब्रह्मांड से जो सारी प्राण तत्व है, हम श्वास के द्वारा उसको खींचकर अपने अंदर संचित करते हैं, उसको बढ़ाते हैं। गायत्री प्राणों की रक्षा करती है और व्यक्ति अधिक से अधिक प्राणवान बनता चला जाता है। हम इसीलिए कहते हैं कि जितना ज़्यादा प्राणवान होगा उतनी ही उसकी शक्ति ज़्यादा होगी। सो जब हम गायत्री मंत्र की उपासना करते हैं, गायत्री मंत्र जाप करते हैं, तो उसमें सविता देवता की ही पूजा करते हैं। हम इसीलिए उनसे ये याचना कर रहे हैं। गायत्री मंत्र के द्वारा याचक जो गायत्री मंत्र उपास उपासना कर रहा है, वो सूर्य भगवान से यही याचना कर रहा है कि मुझे सद्बुद्धि दो, सन्मार्ग की तरफ लेके चलो और मेरी आत्मा की शुद्धि करो। गायत्री मंत्र द्वारा साधक उदीयमान सूर्य सविता की आराधना करके जो सूर्य की शक्ति है, जिसको हम प्राण शक्ति कहते हैं, उसको अपने अंतःकरण में धारने की आकांक्षा याचना करता है, रिक्वेस्ट करता है, बेग करता है।
वो उससे बेगिंग कर रहा है कि वो जो आपके पास, सूर्य भगवान के पास जो शक्ति है, वो मेरे अंदर वास करे। गयान त्रायते सा गायत्री, जो प्राणों की रक्षा करे वह गायत्री। गए कहते हैं-प्राण को, त्री कहते हैं रक्षा करने वाले को। गायत्री मंत्र साधक के अंतःकरण में प्राण को प्रतिष्ठित कर उसकी रक्षा करती है। ध्यान की एकाग्रता, तप की तल्लीनता जब बढ़ती है तो साधक को इससे अनुभूति होने लगती है, वो फील करना शुरू कर जाता है। जो साधक है जब गायत्री मंत्र करता है तो वो फील करना शुरू कर देता है कि उसके अंदर प्राण की संच-, संचित हो रहे हैं। गायत्री मंत्र ऐसे सारगर्भित शब्दों को मिलाकर बना हुआ है जिसके एक-एक शब्द में अनेक शिक्षाएँ एवं प्रेरणाएँ सन्निहित हैं। इस मंत्र के उच्चारण से स्थूल लाभ तो साधक को प्राप्त होता ही है, साथ में जो सूक्ष्म प्रेरणाएँ हैं उन पर भी लाभ साधक को मिलता है। ये मंत्र कोई साधारण मंत्र नहीं है, ये बहुत ही असाधारण है। जैसे हम कहते हैं, उदित होते हुए सनराइज, उदित होते हुए सूर्य देवता, सविता देवता की उपासक, उपासना करने वाला साधक कहता है, हे परमात्मा, हमें सद्बुद्धि प्रदान करें, सन्मार्ग पर चलाएँ। हम आपका स्मरण चिंतन श्रेष्ठ गुणों के साथ करते हैं। आपके श्रेष्ठ तेजस्वी स्वरूप को अपने अंतःकरण में धारण करते हैं। आप हमें ऐसी बुद्धि प्रदान करें जिससे हम सन्मार्ग पर चल सकें। एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट फैक्ट है साइंस का कि सूरज हमसे, ज़मीन से 93 मिलियन माइल्स दूर है, लेकिन 8 मिनट में सूर्य भगवान या सूर्य, साइंस की लैंग्वेज में ही अगर देख लें, 8 मिनट में सूर्य देवता अपनी एनर्जी ज़मीन को भेज देते हैं। और वो एनर्जी इतनी है कि एक घंटे में जो सूर्य भगवान ज़मीन पे जो अपनी एनर्जी भेजते हैं किसी भी फॉर्म में, चाहे हीट फॉर्म में चाहे लाइट में, इतनी ज़्यादा एनर्जी होती है कि वो एक घंटे वाली एनर्जी पूरा साल तक सारे प्लैनेट को गर्म कर सकती है, लाइट कर सकती है। अब देखने वाली बात है कि सन्मार्ग पर चलना सद्बुद्धि द्वारा ही संभव हो सकता है। साधक इसी सद्विवेक से, मेधा शक्ति से युक्त होना चाहता है। बुद्धि तो सबके पास होती है, साधक सद्बुद्धि की याचना कर रहा है। मांगने की वस्तु सद्बुद्धि है, क्योंकि समस्त भौतिक आध्यात्मिक उपलब्धियों के मूल में सद्बुद्धि ही कार्य करती है। प्राण शक्ति और सद्बुद्धि दो बहुमूल्य उपहार यदि व्यक्ति को मिल जाएँ तो वह अधिक विचारवान, प्राणवान, गुणवान, सामर्थ्यवान बनता चला जाता है। गायत्री मंत्र केवल पूजा, उपासना का या जप ध्यान करने का एक छोटा सा मंत्र नहीं है। ये इस विश्व की, ब्रह्मांड की सर्वोपरि शक्ति का प्रतिनिधित्व करता है। सूर्य ईश्वर का साक्षात रूप है। उस प्राण स्वरूप सविता देवता के साथ गायत्री उपासक जितना गायत्री उपासना के माध्यम से संपर्क स्थापित कर लेता है, वह उतना ही लाभ उठाने का सुअवसर प्राप्त कर लेता है। सविता की उपासना से प्राणों की संपदा बढ़ती है। प्राण शक्ति ही मनुष्य की जीवन शक्ति है। यदि यही प्राण शक्ति साधक में साहस, जीवट, दृढ़ता, लगन, तत्परता की भूमिका भूमिका संपादित करती है। ये विभूतियाँ प्राण शक्ति की सहचरी हैं, इकट्ठे दोनों रहती हैं। निरोगिता, दीर्घ जीवन, मेधा के लावण्य के रूप में चमकती है। मन में यही, मन में यही शक्ति बुद्धिमत्ता प्रज्ञा के रूप में रहती है। शौर्य, निष्ठा, साहस, दृढ़ता, संयम, सहृदयता, सज्जनता, दूरदर्शिता एवं विवेकशीलता के रूप में प्राण स्थिति, प्राण शक्ति की स्थिति उपासक में दिखाई देने लगती है। इस अनंत ब्रह्मांड में ये जो हमारे आगे पीछे यूनिवर्स दिखाई दे रहा है, जहाँ पे भी हमारी जितनी दूर तक हमारी दृष्टि जाती है उसको हम ब्रह्मांड कहते हैं। ये अनलिमिटेड है। इस अनंत ब्रह्मांड में जितनी भी प्राण शक्ति है वो एक समुद्र में भरे हुए जल की तरह सूक्ष्म रूप में भरी पड़ी है। आकाश में ईथर, वायु, विद्युत, परमाणु जैसी भौतिक शक्तियाँ पड़ी हुई हैं। इसे विज्ञान के विद्यार्थी भली प्रकार समझते और जानते हैं। अध्यात्म विद्या की जानकारी, जानकारों को पता है कि ब्रह्मांड में एक प्रचंड वेरी स्ट्रॉन्ग प्राण शक्ति चारों तरफ व्याप्त है। उस प्राण शक्ति को ब्रह्म ऊष्मा कहते हैं। जैसे कि टेम्परेचर के टेम्परेचर के तरफ से कहा जाए तो ब्रह्म ऊष्मा कहते हैं। संसार में विविध प्रकार की डिफरेंट टाइप की जो हलचलें हैं, गतिविधियां हैं, ये सब उस प्राण शक्ति के कारण ही हो पाता है। जीव जंतुओं, वनस्पतियों में सजीवता भी प्राण शक्ति के कारण ही बनी हुई है। ये प्राण समस्त विश्व का जीवनदाता है। गायत्री साधक गायत्री साधना द्वारा उस प्राण की मात्रा को अपने अंदर जितना बढ़ाता है, आध्यात्मिक चुंबकत्व यानी कि स्पिरिचुअल मैग्नेटिज्म अर्थात अपनी ओर आकर्षण करने की शक्ति, जिसको हम अभी थोड़ी देर पहले बोला है, आध्यात्मिक चुंबकत्व, that is called spiritual magnetism, उस मैग्नेटिज्म के द्वारा अपने तरफ उन प्राण शक्ति को खींचता है। ये चुंबकत्व, चुंबकत्व यानी कि मैग्नेटिज्म गायत्री की उपासना से अभीष्ट मात्रा में उत्पादित हो सकता है। प्राणायाम की क्रिया द्वारा शरीर के सूक्ष्म संस्थानों का जागरण होता है। विश्वव्यापी महाप्राण को व्यक्ति प्राणायाम के द्वारा अपने अंदर के सूक्ष्म से भी सूक्ष्म संस्थानों तक पहुंचकर लाभ ले सकता है। अधिक दिव्य सामर्थ्य संपन्न बनने के लिए प्राणायाम को भी नित्य स्थान देना चाहिए। गायत्री साधना की विधि के साथ उसकी विद्या, टेक्नोलॉजी को भी समझ सकें तो गायत्री साधक को अधिक से अधिक लाभ मिल सकता है। गायत्री उपासना को यदि सही तरीके से पकड़ सकने, समझ सकने में समर्थ हो सके तो साधक को अनेकानेक लाभ हो सकते हैं। ये सारे का सारा जो हमने आपको बताया, ये हमारे परम पूज्य गुरुदेव पंडित श्री राम शर्मा आचार्य आंवलखेड़ा में पैदा होके, एक छोटी सी कोठरी में पैदा होके विश्व को गायत्री उपासना में उन्होंने तल्लीन किया। हम उनका तह दिल से शुक्रिया अदा करते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि आज गायत्री साधकों की, गायत्री परिवारजनों की संख्या दिन ब दिन बढ़ रही है और हम अगले दिनों में, जैसे कि बार बार कहा जा रहा है कि भारत विश्व गुरु बन के एक बार फिर स्वामी विवेकानंद की तरह विश्व गुरु बन के उभरेगा, हमें इसमें पूरा कोई संदेह नहीं है। जय गुरुदेव।